इंडिन मार्केट में अभी एक नोटेबल करेक्शन देखने को मिल रहा है इवन प्रिवियसली आउट परफॉर्म करने वाले मिटकेप इन स्मॉल केप स्टॉक्स में भी प्रॉफिट बुकिंग देखी जा रही है जिसके हला कि उमीद भी थी ये करेक्शन इस्ट्रॉक्चरल बुल मार्केट के फ्रेमवर्क में एक रूटीन ओक्यूरंस है जो मिटकेप, स्मॉल केप और SME सेक्टर में आए यूफोरिया के बाद एक गरावट है यूएस बॉन्ड इल में उचाल और एराक की सिच्वेशन से जुड़े कंसंड जैसे फैक्टर्स को इस एज़स्मेंट के लिए जिम्दा ठेराया जा सकता है बट लाजली देखें तो ये सब सिर्फ एक्स्क्यूजज हैं मार्केट के पुलबैक के लिए एक्चली मार्केट प्रीशन रेली के पहले हलका हो रहा है historically इंजन मार्केट इलेक्शन रिजल्स के 6 महीने पहले प्रीशन अप्स्विंग इनिशेट कर देते हैं ऐसे में दिवाली के आसपास प्रीशन रेली के शुरू होने की उमीद है Market behavior की बात करें तो अभी और correction देखा जा सकता है जिसमें Nifty 18-700 के around अपने 200 DA में को test कर सकता है और ये एक बड़िया opportunity हो सकती है उन investors के लिए जो pre-election rally में participate करना चाहा रहे हैं ऐसे में investors क्या करें? तो investors panic होनी की बजाए शान्त रहें और एक बड़िया high quality stock की list prepare रखें ताकि इस गरावट का maximum फायदा उठाया जा सकें The content provided in the video is for informational and educational purposes only It does not constitute or imply a recommendation to engage in any securities, transactions or investment strategies We do not provide personalized advice or determine suitability for individuals' financial needs Please conduct your own analysis and consider your personal circumstances before making any investment decisions